अगर किसी स्त्री के शरीर के कुछ अंग बड़े होते हैं तो वो साक्षा देवी लक्ष्मी का प्रति बिम्प मानी गई है। ऐसी स्त्री होती है भाग्य शाली चमकादी की आपका भी भाग्य है। आज की इस वीडियो में हम आपको स्त्री के उन अंग के बारे में बताएंगे जिनका बड़ा होना बेहद शुब माना जाता है। कहा जाता है कि स्त्री को समझना बहुत ही मुश्किल काम है। स्त्री अगर घर को स्वर्ग बना सकती है तो उसमें ये भी शमता है कि वो पत भ्रष्ट होने पर उसे नर्क भी बना सकती है। कुछ लक्षन स्त्रीयों के चरित रहीन होने की और इशारा करते हैं तो कुछ उनके भाग्याशाली होने की और भी इशारा करते हैं। समुत्र शास्त्र में एक औरत के गुनों को उसके शरीर की बनावट के आधार पर भली भाती बताया गया है। इसमें कहा गया है कि जिस पुरुष के पास ऐसी स्त्री है उसे खुद को भाग्याशाली समझना चाहिए। आज की इस वीडियो में हम आपको स्त्रीयों के शरीर के कुछ ऐसे ही लक्षनों के बारे में बताने जा रही हैं। अगर आपने अभी तक चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बैल आइकन जरूर प्रेस कर लें। दोस्तों पहला लक्षन है लंबी गर्दन सामुद्रिक शास्त्र में लंबी गर्दन वाली महिलाओं को मंगल कारी माना गया है। जिन महिलाओं की गर्दन लंबी होती है वो एश्वेरे शालीनी होती है इनके पास संपूर्ण वैभव होता है इसके रहते पती को कभी भी पैसों की कमी नहीं आती। अगला लक्षन है लंबे और बड़े बाल शास्त्रों में वर्णित है कि लंबे बालों वाली महिलाएं पदमिनी होती है अथार्थ उच कोटी की होती है लंबे और रेश्मी बाल शुपता और सौंधर्य का प्रतीक है भगवती देवी का कोई भी चित्र या प्रतीमा सामुत्रिक शास्त्र के नुसार जिन महिलाओं की जंगाएं प्रिष्ट वे मासल होती है वो वैभव शाली होती है इनके कारण ही पती को मकान और वाहनादी का सुख बहतर ढंग से प्राप्त होता है पतली वे विकृत जंगाओं को शास्त्रों में अच्छा नहीं माना गय अगला लक्षन है बड़ी आखे बड़ी आखे महिलाओं के लिए सोभाग्य का प्रती होती है गरुन पुरान में लिखा है कि बड़ी आखों वाली महिलाएं विधूशी विवेकशील और बेहत समझदार होती है ये पूरे परिवार के लिए शुब होती है और विपत्ती आने पर अपनी सूज बूज से पूरे परिवार को संभाल लेती है इनके रहते घर में धनकी कमी नहीं होती अगला लक्षन है लंबी नाक सामान्या से कुछ लंबी नाक वाली महिलाएं गंभीर और शांत स्वभाव की होती हैं यहर विपत्ति का सामना करने में सक्षम होती है इनके कारन पूरा परिवार सुरक्षित रहता है वहीं सामान्या सिर और सामान्या आकार के कानवाली महिलाएं परिवार के लिए अच्छी मानी जाती है अगला लक्षन है पैर और उंगलियां सामुद्रिक शास्तर में महिलाओं के हाथ और पैरों के आकार को विशेश महत्वदिया गया है सामानी आकार के चिकने पैरों वाली महिलाएं एक तरहां से लक्षमी स्वरूप होती है इनके पैरों की सबसे छोटी उंगली कुछ लंबी और भूमी को सपर्श करती हुई होती है ये महिलाएं बेहद ही भाग्यशाली और पती के लिए लकी होती है इसी तरह हातों की मध्यमाकार की उंगलियों और चिक्ने हातों वाली महिलाएं भी पती के लिए बहतरीन और लकी साबित होती है दोस्तो कुछ महिलाओं के पीछे का भाग मोटा होता है वहीं कुछ महिलाओं में ये भाग शादी के बाद बड़ा हो जाता है तो आईए अब जानते हैं कि ऐसी महिलाएं कैसी होती है दोस्तो जानकारी के लिए बता दे कि एक सर्वे में इसका खुलासा हुआ और इस सर्वे के लिए महिलाओं का पीछे का सबसे बड़ा भाग और कमर के सबसे पतले हिस्से को मापा गया University of Leeds के शोद करताओं ने इस सर्वे में पाया कि जिन महिलाओं ने कई बार one night stand किये हैं उनका पीछे का हिस्सा आम महिलाओं की तुलना में काफी बड़ा है एक सर्वे के बाद ये भी पाया गया कि जिन महिलाओं के पार्टनर के अलावा उनके और भी कई संबन थे तो उनका भी पीछे का भाग कई सेंटीमीटर बढ़ा पाया खेर ये तो थी कुछ रिसर्च और सर्वे की बात लेकिन आपको बता दे के ये बात हर महिला के लिए लागू नहीं होती दरसल दोस्तों शादी के बाद महिलाओं में कई होल्मोन सक्रिय हो जाते हैं जिसके कारण वो जादा खाने लग जाती है और उनका पीछे का भाग बढ़ा हो जाता है वहीं जादा सोने से भी महिलाओं का पीछे का हिस्सा जादा बढ़ा होने लगता है दोस्तों वहीं 18-26 साल की 148 महिलाओं को लेकर किये गए इस रिसर्च के मुख्य शोध करता प्रोफेसर कॉलिंग के मुताबिक जिन महिलाओं के बाकी महिलाओं की तुलना में पीछे का भाग अगर बढ़ा होता है तो उन्हें कई फाइदे होते हैं जैसे पुर्शो का इनकी और जबरदस्त आकरशित होना और वहीं इन्हें बच्चे पैदा करने में काफी आसानी होती है पीछे के बड़े हिस्से वाली महिलाओं बिना किसी खास परिशानी के शिशु को जन्म दे सकती है जबकि इनकी तुलना में पतले हिस्से वाली महिलाओं को बच्चे पैदा करने में बहुत ही दर्द और तकलीफ का सामना करना पड़ता है वहीं दोस्तों अब शास्त्रों की माने तो जिन महिलाओं के पीछे का हिस्सा बड़ा होता है उन्हें संतान सुक्की प्राप्ती जीवन में जल्द होती है और इनकी संतान भी भाग्याशाली वे सुक देने वाली होती है ऐसी महिलाओं के घर में कभी भी संतान पक्षकी और से घर वालों को कोई भी दुख या कश्ट नहीं झेलना पड़ता इनकी संतान हमेशा सब का आदर करने वाली और आग्याकारी होती है और इसलिए ऐसी स्त्रीयों को भी भाग्याशाली माना जाता है इसी के साथ दोस्तो क्या आप जानते हैं कि स्त्रीयों में कौन सा वो अंग है जो सबसे पवित्र है लेकिन उसे पहले आईए जानते हैं कि गरुड पुरान में स्त्री के शुब लक्षनों के बारे में क्या बताया गया है दोस्तो गरुड पुरान के अनुसार वो स्त्री जो घर के सभी काम जैसे भोजन बनाना, साफ सपाई करना, घर को सजाना, कपड़े बरतानादी साफ करना, बच्चों की जिम्मेदारी ठीक से निभाना, घर आए अतितियों का मान सम्मान करना, कम संसाधनों में भी ग्रहस् होती है, जो स्त्री अपने पती की बातों को सुनती है और उसका पालन करती है, इसके अलावा पती के मन को चोट पहुचाने वाली कोई भी बात नहीं करती, ऐसी स्त्री के लिए पती कुछ भी करने को तयार रहते हैं, वो स्त्री जो अपने पती के अलावा किसी अन्या पु दोस्तों हमारे शास्त्रों में कहा गया है कि ब्रहामनों के पैर सबसे जादा पवित्र होते हैं वहीं गाए के शरीर का पिछला भाग पवित्र माना जाता है घोड़े का मुख पवित्र माना जाता है तो क्या आप जानते हैं कि स्त्री के शरीर का कौन सा भाग पवित्र माना जाता है आपको बता दे कि हमारे शास्त्रों में बताया गया है कि स्त्री का पूरा का पूरा शरीर पवित्र होता है अगर आपको ये लगता है कि कोई भाग अपवित्र है तो ऐसा सोचना बिल्कुल गलत है स्त्री के शरीर के हर भाग को पवित्र माना गया है भारत देश में केरल एक ऐसी जगा है जहां पर स्त्रियों की पूजा होती है मा बहन बेटी के रूप में स्त्रियों को पूजा जाता है शायद इसलिए केरल को भगवान की भूमी भी कहा जाता है और ये सही भी है जहां पर स्त्रियों की पूजा होती है वहां पर स्वयम भगवान बसते हैं क कैसे चूडिया, मंगल, सुत्र, पायल, सिंदूर और पैरों की बिच्वां बहुत ही महत्व रखती हैं लेकिन खास कर यहां हम इस वीडियो में आज बिच्वा की बात करने वाले हैं शास्तरों के अनुसार पैरों में बिच्वा पहनने से ना सिर्फ फायदे मिलते हैं बलकि इससे पती पर विपदा भी नहीं आती और संकट भी दूर रहते हैं अकसर महिलाएं पैरों में बिच्वा उतारते समय कई गलतियां कर देती हैं जिसके कारण उनके पती पर संकट आ जाते हैं पैरों में बिच्वा पहनते समय और इसे उतारते समय कई सावधानिया बरतेनी चाहिए दोस्तों मालक्ष्मी बहुत ही प्यारी है और चंचल स्वभाव के कारण वो अपने भक्तों से कभी जादा समय तक नाराज नहीं रह सकती अगर आप मालक्ष्मी की कृपा चाहते हैं तो कमेंस में जरूर लिखे जय मालक्ष्मी जय माता दी मालक्षमी के लिए एक लाइक तो ज़रूर बनता है दोस्तों अगर आप भी अपने पैरों में बिच्छियां उतार देते हैं या आप बिच्छियां उतारते समय ये गलतियां करते हैं तो ऐसے में घोर अनर्थ होता है ऐसे में आप पुराना बिच्छुया बदलते समय ये गलतियां कभी भी ना करें जो इस वीडियो में हम आगे बताने वाले हैं दोस्तो शास्तरों के नुसार हिंदू-मुसलिम महिलाएं दोनों ही पैरों में बिच्छियां पहनती है शास्तरों के नुसार इसे पती की निशानी माना जाता है पती पर कोई भारी विपदा ना आये इसलिए महिलाओं को पैरों में बिच्छियां जरूर पहननी चाहिए और वहीं कुआरी कन्याओं को पैरों में बिच्छियां नहीं पहननी चाहिए इससे उन्हें घोर पाप वमेशा उसे सटा कर पहनना चाहिए और पुराना तुरंत उतार देना चाहिए। ऐसे में नया बिच्छियां तुरंत पैरों में आ जाता है और कश्ट भी नहीं आते। शास्त्रों के अनुसार किसी भी महिला को थोड़े समय के लिए भी अपने पैरों से बिच्छियां न चाहते हैं तो आप इसे कहीं पर संभाल के रख दें बिच्छिया फैक ना भी गलत है इसे पाप माना जाता है। दरसल बिच्छिया आपके अस्तित्व से जुड़ा होता है जो आप दोलों के प्रेम को दर्शाता है। इसलिए बिच्छिया कभी किसी को भी नहीं दिया जाता इससे वैवाहिक जीवन खराब हो जाता है क्योंकि यह आपके प्यार के निशानी हैं दोस्तों बिच्छिया ना केवल पती की निशानी होती है बलकि महिलाओं में कई भिमादिया भी ठीक हो जाती है आपको बता दे चांदी के गहने चंद्रमात की शीतलता का प्रती कपीर आती है ौँलोफी अतार्णी काम करने में मददकार होति और अताजा बना रहता है गया नहीं नहीं होती हैll बीचियां तूट जाए तो अशुब माना जाता है इससे पत्ति पत्नी पर कष्ट आते हैं और दोनों के बीच वाद विवाद हो जाता है शास्तरों के अनुसार मंगल सुद्र का अचानक से तूट जाना किसी बड़ी अनहोनी की और इशारा करता है ऐसे में महिला के गहने ग करें अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमें सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद दोस्तों आपका दिन शुब रहे जय मालक्ष्मी जय माता दी